हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं B.Com 1st semester के जितने भी छात्र हैं उनके लिए एग्जाम 2022 में आने वाले क्वेश्चन देंगे। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जिसका पेपर का नाम हो जाएगा आपका Business Organisation. ठीक है, तो पेपर का नाम आप देख लो अपना, और यूपी के जितने भी छात्र हैं, सारी यूनिवर्सिटी हो, चाहे आप, आप एमजेपी से हो या फिर आगरा यूनिवर्सिटी से, कानपुर हो, लखनऊ यूनिवर्सिटी हो, ठीक है, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी हो, बनारस यूनिवर्सिटी हो, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ बल्लिया यूनिवर्सिटी हो, प्रयागराज यूनिवर्सिटी हो, तो सभी यूनिवर्सिटी में फॉलो होंगे ये सारे क्वेश्चन। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है क्योंकि यूनिवर्सिटी का यूपी यूनिवर्सिटी और यूके के सारे इतनी यूनिवर्सिटी सारे सिलेबस एक सेम है, थोड़ा आगे पीछे होता है, यूनिट आगे पीछे होती है, लेकिन वैसे कोई खास चेंज नहीं होगा, सेम होगा। बस ये अपने जो भी आपके पास बुक नोट्स गैस पेपर जो भी है आपके, आपने जो परचेज कर रखे हैं मार्केट से, तो वहां उस ओपन कर लीजिए गैस पेपरों को या क्वेश्चन बैंक जो भी है आप सीरीज वगैरह जिसे बोलते हैं, उन पे टिक लगा लेना है जो क्वेश्चन में आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं। इसके अलावा आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है और इनको आप पढ़ के पिचासी परसेंट से नब्बे परसेंट के बीच में आप लाएंगे। ठीक है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम से दो दिन पहले या फिर एक दिन पहले क्वेश्चन हम दस क्वेश्चन ओनली देंगे आपको। आपके जो भी यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी बाई यूनिवर्सिटी अलग से क्वेश्चन हम डालेंगे, जो केवल दस क्वेश्चन इंपोर्टेंट देंगे, वहीं से सत्तर परसेंट आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो सभी छात्र चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और एक और दूसरा हमारा चैनल है जिसका नाम है bcom By Paper Hacker, जिसका link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। ठीक है, क्योंकि वहां पे हम bcom की ही वीडियो प्रोवाइड कराते हैं और वही सिलेबस के तौर पर आपको सारे क्वेश्चन कराएंगे। तो इन क्वेश्चनों के आंसर की भी वीडियो हम प्रोवाइड कराएंगे आपको, लेकिन अभी इस पे अभी ओनली हम आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहे हैं। ठीक है, तो वो भी हाल ही में सारी वीडियो पर जाएंगे। और नो, इसके नोट्स यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स का भी link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, और साथ ही साथ हम एप्लीकेशन को Play Store पर पब्लिश कर देंगे। ठीक है, इनके नोट्स होगी, वहां से जाके भी इंस्टॉल करके आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहां बात करने वाले हैं, चलो क्वेश्चन को स्टार्टिंग करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है और इस क्वेश्चन को आप टिक लगाएंगे। व्यवसाय का अर्थ क्या होता है, आप अपने बुक में देखिए व्यवसाय का अर्थ क्या होता है, इसको अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और साथ में हम इसकी वीडियो भी आपको प्रोवाइड कराएंगे, चिंता मत करिए, सारी वीडियो हर क्वेश्चन की वीडियो प्रोवाइड करा देंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनकी सारी वीडियो आपको हमारे bcom By Paper Hacker YouTube channel और Paperhacker पे भी मिल जाएंगे। यहाँ देखो पहला क्वेश्चन में टिक लगा लें, व्यवसाय का अर्थ क्या होता है और व्यवसाय कितने प्रकार के होते हैं, टाइप भी देखेंगे व्यवसाय की, और विशेषता क्या होती है व्यवसाय की, उसके महत्व क्या होते हैं, और हम व्यवसाय को किस प्रकार से जो विकास में जो अवस्थाएं होती हैं व्यवसाय को हम किस प्रकार से विकास करते हैं, उसकी कौन-कौन सी अवस्थाएं होती हैं उनके बारे में देखेंगे। दूसरे क्वेश्चन की बात करेंगे, व्यावसायिक संगठन क्या होता है, उसका महत्व के बारे में देख लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। यह बोला एक नवीन व्यावसायिक इकाई की स्थापना और उनकी समस्या। देखो कोई हम एक नया कोई व्यवसाय खोलते हैं, ठीक है, उसकी इकाई में क्या-क्या स्थापना होती है, स्थापना करने में क्या होता है, उनकी क्या-क्या समस्याएं आ जाती हैं, कौन कौन सी बाधाएं आती हैं, ठीक है, तो उनके बारे में याद करना होगा। साथ ही साथ उनके प्रारूपों का वर्णन हमें अच्छी तरीके से याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि एकांकी व्यापार क्या होता है, ठीक है, तो एकांकी व्यापार क्या होता है, उसके गुण दोष और उसकी विशेषता के बारे में आपसे पूछता है एग्जामर। बहुत ज्यादा ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, तो ये क्वेश्चन आप इसको रट लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे टिक लगाइए, बुक में देखिए जो भी गेस पेपर क्वेश्चन बैंक जो भी है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है साझेदारी का अर्थ क्या होता है, उसके लक्षण, उसकी विशेषताएं, आवश्यक तत्व कौन कौन से हैं, यदि आप साझेदारी किसी के साथ करते हैं तो कौन कौन से आवश्यक तत्व होना चाहिए, ठीक है, उनमें लाभ क्या होता है और कौन कौन से दोष होते हैं साझेदारी के। साथ ही साथ ये साझेदारी जो होती है वो कितने टाइप से होती है, प्रकार भी आपसे पूछ लेता है, साझेदारी कितने प्रकार है, तो ये आप इतना पढ़ लेंगे इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंपनी का अर्थ क्या होता है, एक कंपनी है तो उसका अर्थ क्या है, यदि तत्व आवश्यक तत्व कौन कौन से होते हैं कंपनी के, ठीक है, जैसे कंपनी खोल रहे हो तो उसके आवश्यक तत्व क्या क्या होंगे उसकी, और साथ ही साथ आप कंपनी के टाइप की बात करेंगे कि कंपनी के कितने प्रकार होते हैं, तो दो प्रकार तो एक पर्सनल होते हैं, जैसे निजी कंपनी एक होता है सहकारी कंपनी। निजी कंपनी को हम प्राइवेट कंपनी कहते हैं, सहकारी को तो सहकारी बोलते हैं, गवर्नमेंट जो कंपनी होती है। इन दोनों के बारे में पूछ लेता है, इसको अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सहकारी संगठन का अर्थ क्या होता है, उसके लक्षण और लाभ और उनके दोष के बारे में याद करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा, षड्यंत्र स्थानीकरण का अर्थ क्या होता है और साथ ही साथ इसे प्रभावित करने वाले घटक या तत्व कौन से होते हैं, मतलब कि जो षड्यंत्र स्थानीकरण है उसका उसको प्रभावित करने वाले कौन कौन से एलिमेंट है, तत्व होते हैं या घटक भी कह सकते हैं जिनको, वो आप देखेंगे, इसके लाभ और महत्व के बारे में याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेबर, वेबर के उद्योग के स्थान निर्धारण का सिद्धांत दिया था, वेबर के, वेबर ने लिख दो यहाँ, वेबर ने उद्योग के स्थान निर्धारण का एक सिद्धांत दिया था, उसके बारे में अच्छी तरीके से याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है षड्यंत्र अभिन्यास क्या होता है, उसके लाभ, उद्देश्य और प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, साथ ही साथ षड्यंत्र स्थान निर्धारण क्या होता है, इसको आप याद कर लेंगे। षड्यंत्र स्थान निर्धारण आपसे short में पूछेगा, short क्वेश्चन में, वो आप याद करेंगे। व्यावसायिक इकाई जो मैंने ऊपर बताई थी उससे क्या आस है, आस का मतलब है परिभाषा, मतलब कि व्यवसाय इकाई की परिभाषा क्या होती है, ठीक है, उसे प्रभावित करने वाले एलिमेंट कौन कौन से हैं, ठीक, ये आप आवश्यक एलिमेंट या प्रभावित करने वाले एलिमेंट कह सकते हैं, affected element. Okay, next question क्या होता है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे टिक लगाएंगे, कहता है संयोजन, यहां बोला गया है संयोजन से आप क्या समझते हैं। अब देखो संयोजन क्या समझते हैं, इससे क्वेश्चन कितने बन सकते हैं, तो संयोजन के कारण पूछ लेगा, लाभ दोष पूछ लेगा, साथ ही साथ संयोजन के कई, जैसे कि एक होता है क्षैतिक संयोजन होता है उसके उद्देश्य के बारे में, एक लंबवत संयोजन होता है उसके उद्देश्य के बारे में, वृत्तीय या फिर चक्रीय संयोजन कहते हैं। ये तीन प्रकार के संयोजन आपसे पूछेगा, इससे ज्यादा नहीं पूछेगा। जैसे कि क्षैतिक संयोजन के, के बारे में लिखो, उसका उद्देश्य क्या होता है, आपसे लंबवत संयोजन पूछ लेगा, वृत्तीय संयोजन पूछ लेगा और साथ ही साथ व्यावसायिक संयोजन पूछ लेगा और व्यावसायिक संयोजन के प्रकार पूछ लेगा। तो इतने आपको याद कर लेना है, पढ़ लेना। विवेकीकरण क्या होता है, इसके लाभ क्या होते हैं, आप ये देखेंगे, विवेकीकरण क्या होता है, इसके लाभ क्या होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाणिज्य और उद्योग में अंतर क्या होता है? देखिए वाणिज्य क्या होता है और उद्योग क्या होता है, इसमें अंतर आपको। व्यापार और पेशे में अंतर क्या होता है, आपसे पूछेगा व्यापार क्या होता है, पेशे का पेशे क्या होता है, उसमें अंतर बताओ, तो आप ये याद करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्यवसाय के जो परिवर्तन में से आप क्या है, मतलब परिभाषा क्या है, उसके कार्य, उनके प्रकार के बारे में और साथ ही साथ उनकी अवस्थाओं के बारे में हम याद कर लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे टिक लगाएंगे। संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय का विशेषता क्या होती है, मतलब एक संयुक्त हिंदू परिवार है, उसके कोई व्यवसाय कर रहा है तो उसकी क्या विशेष विशेषताएं होती हैं, उस विशेषताओं को देखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। रेखा, देखो रेखा अथवा कह सकते हैं इसको उत्पाद, एक होता है रेख, रेखा को ही कह सकते हैं, रेखा के उत्पाद भी कह सकते हैं, उसे अभिन्यास की बात की जा रही है, उस पर टिप्पणी लिख लेंगे। विवेकीकरण मैंने ऊपर बता चुका हूं, लेकिन आपसे पूछेगा विवेकीकरण और राष्ट्रीयकरण में अंतर क्या होता है, आप इसको याद करके जाएंगे। ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, लगभग ये वही होंगे 18 से 22 क्वेश्चन के बीच में है। आप इन क्वेश्चनों को यदि पढ़ लेते हैं तो 90% यहां से प्लस आपको देखने को मिलेगा, कुछ भी बाहर नहीं जाएगा, मतलब इसके अलावा आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, और बाकी इन सारे क्वेश्चनों के जो हम नोट्स आपको प्रोवाइड करा देंगे, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और कोई भी दिक्कत आ रही है तो whatsapp नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।